एक ये breaking news मुख्यमंत्री मनुहरलाल का बयान या अंदोलन अबडेच किसान अंदोलन पर सीम मनुहरलाल का बयान इंटरनेट बंद करने पर बोले हैं सीम 26 जनवरी की घटना के बाद इंटरनेट कर गंट्रोल करना सही जैसे परिस्थिती संभलेगी इंटरनेट बहाल कर दिया जाएगा हमने जो व्यवस्था की कॉंग्रेस पूरी उम्र नहीं कर सकती किसान अंदोलन में कॉंग्रेस का रोल निंदनी है हरियाना के किसारो पर कारवाई पर बोले सीम सहब लोकतंतर में सभी को अपनी बात रखने की आज़ादी है प्रधान मुंतरी ने बाचीत से रास्ता निकालने की बात कही जल्दी रास्ता निकलने की उम्मीद भी है ऐसा सीम ने बयान दिया मुख्यमंत्री मनुहरलाल का बयान पहुचा रहे हैं किसाना अंदोलन पर आज खुल कर बोले सीम इंटरनेट बंद करने पर बोले सीम कहा सीम ने कि 26 जन्वरी की घटना के बाद इंटरनेट कंट्रोल करना सही है जैसे ही परिस्थिती संबलेगी इंटरनेट बहाल कर दिया जाएगा हमने जो व्यवस्था की कॉंग्रेस पूरी उम्र नहीं कर सकती इसके आगे सीम ने कहा की किसान अंदोलन में कॉंग्रेस का रोल निंदनीय है हर्याणा के किसानों पार कारवाई पर बोले सीम मनुहर लाल की लोकतंत्र में सभी को अपनी बाद रखने की आज़ादी है इस वक्ते बड़ी खबर पहुंचा रहे हैं मुख्यमंत्री मनुहर लाल ने किसान अंदोलन पर बयान दिया सबसे पहले वो इंटरनेट बंद करने की बात पर बोले उन्होंने का कि 26 जिन्वरी को जो हुआ उसे ध्यान में रखते हुए इंटरनेट बंद करना सही है सही कदम है जैसे ही परिसिती संभलेंगी तुरंत प्रभाव से इंटरनेट बहाल कर दिया जाएगा पड़ी खबर मुखे मंतरे मनुहरलाल का बयान पहुचा रहे है आप तक सीम ने कहा कि जैसे ही परिसिती संभलेंगी इंटरनेट से वा बहाल कर दियाएगी 26 जिन्वरी को जो हुआ उसे ध्यान में रखते हुए इंटरनेट बंद करना सही कदम था कर दिया दियाएगी